ये लखनाओ की सरजमी ये लखनाओ की सरजमी ये लखनाओ की सरजमी ये रंग रूप का चमन ये खुसन औ इश्क का बतन यही तो वो मकाम है जहां अवद की शाम है जवाँ जवाँ हसी हसी ये लखनाओ की सरजमी ये लखनाओ की सरजमी शवाब वो शेर का ये घर ये एहल इल्म का नगर है मनजिलों की गोड में यहां हर एक रह गुजर ये शहर लालाजार है यहां दिलों में प्यार है जिधर नजर उठाईये बहार ही बहार है कली कली है नाजनी ये लखनाओ की सरजमी ये लखनाओ की सरजमी यहां की सब रवायते अदब की शाहकार है अमीर एहल दिल यहां गरीब जानिसार है हर एक शाख पर यहां है बुल बुलों के चहे चहे गली गली में जिन्दगी पदम कदम पे तहता है हर एक नजार दिल नशीन ये लखनाओ की सरजमी आपलों के लगनाओ की सरजमी अनिदगार की सरजमी आर उट पिरेन वो कर दो अगर किसी से जगड़ा हो गया तो मुझे भी पिटवाओ गया और खुद मी पिटो तो आमान महीं यार कमभक समीजन ने यही मिलने को कहा था उसको देख रहा हूं एक ग्लास पाले देजें अमा आज यह क्या मतला है है हाँ जाता है भे निकाल में कहता हूं नाला एक प्रीका आई बेटा क्यों मारा खरीब को इसलिए लिजिए आप किये कम इसका मिज्दा तो हुच रखा कीजिए आई यह ना मेरी पहुची आई हाई इस पर खुदा की मार यह मुआ भीक मांगने के बहाने यहां यह कर रहा था आई बेटा परका दो जूती आओ लगा मेरी तरफे जाने वीजिये घरीब है बेचारा इस यह तेरह बेचारा इस यह तेरह बेचारा अमा काओ भी वोश में आओ या सुभान अल्ला खुदा आबाद रखे लखनों को फिर घनीमत है नजर कोई नो कोई अच्छी सूरत आही जाती है जी अमा शादा कुछ तुमने भी देखा देखू किसे जिसने वादा किया दो आही नहीं है अमा उसे चोड़ो इसे देखो रा की पसंद क्या लड़की है अमा देखो देखो वो रुकी और फिर निखाब लड़ती आसने जैसे स्यामदाजलों के चोड़ो इस जान निकला है अम्मी ये पहुचिया आप ही रखे तो चल गई छुरी दिल पर कौन है ये ती आईडी तो हूँ नहीं के इतने अच्छी बात है चलो पीछा किये लेते इसका तो क्या इसके बाप कभी पता लगा लेंगे आओ तो आप लोग नहीं जा सकते आप लोग नहीं जा रहे हैं उनको जाने दीजिये पासी तो चौकिये चल कर बयान देदी ये वन्ना आप पर जुरू आयद होगा लोग ये की रही आमा चलो ये लोग नहीं मानेंगे वह उनको तो घरी जाने दो वरना ये लोग घर पहुंचेंगे और हम लोग जेल खाने चलो अगली जुम्हेरात को मेरा जिमा चलो जो बई चलो अब आपर देने वासा क्या आप शोच क्या मुस्की बत्ता अरे खौन हो माई क्या गवले किसको पगड़ रही हो ओप शेदा मैं है तुम्हें तुम्हें कैसे मैं तुम्हें मेले में ढून रहाता आई थी गरश से लेकिन खुदा वारत करे इस मुए को इसने में बच्वा मार दिया अच्छा तुम घर चलो मैं इस जाते शरीफ को ठीक करता हूं जाओ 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 तो आप है क्यों बे आज शायदा एंड कंपरी के पिछे लगावा है मुशी जी लिखिया मेरी गवाई ये ये नालैक जेब कत्रा जेनाब का इसनी ग्रामी मिर हाई हूँ के आप चीक है ले मेरे जूतेबी गदे यहाँ अच्छा हुजूर पूरे धाई से मारूंगा एक दिकन नहीं क्या संदे आने दोबर पुर्दार कूँ तू अपना जूता भी रखता जा बहुत अच्छा हुजूर अब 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 हमारे वे जिसे इसे में रख लेगे हाँ हाँ रख दे अब बाला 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 इसे इतने काफ हैं उसके ताज़पोशी के लिए अबिया मुण आज भाजां के ताज़पोशी हमारे जितु से होगी शुक कमबग जी नहीं वहाँ आपकी ताजपोशी का इंतिजाम हो रहा है ताजपोशी मेलेवारी पुलिस चौकी से ख़बर आई है कि आप महां जाकर बुर्का पोश औरतों को घूरते हैं और हरेक की शकल घूम घूम कर देखने की कोशिश करते हैं तो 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 क्या यहां तारोगा जी बड़े घजबनाक हैं सारे महले के जूते कठा कर रखे हैं तो तो जालतों साइब का बलतों आई बला यह बला नहीं टलेगी अगर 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 यहां दिखाई को अगर बार यहां अगर देखाई देता कि अगर अगर में भी ठीकाने लगजाएं मगर में भी ठीकाने लग जाओंगा वो और भी अच्छा होगा ऐसी अलाद से बे अलाद होना बेतर बोल, इधार से शुरू करूँ इधार से या इधार से अपा हुजूर, अगर ताश पोशी ज़रूर ही है तो फिर अपा हुजूर, मेरा सारका नहीं तो कम ते कम जूतों का जूरूर ख्याल फरमा रहा हूँ हाथ है, मैं सम्झा जूता हो या हाए हाए, जूते मार मार के गंजा कर दिया है मेरे बेटे को इधार से देखिया, मैं इधार से अम्मी जान ये ताज कोशी किसी और मुबारक दिम के लिए मुल्तवी करवा दीजिए मैं आइंदा कभी ऐसी गल्सी करूं तो आए हाँ मैं कहती हूँ जाने भी दीजिए फिर कभी ऐसा जो करेगा आगे ने बीट में तुभी ने ऐसे बना रखा अपा हुदूर मैं पसम खाकर वादा करता हूँ आइंदा कभी दर्गा शरीफ के आहाते में भी कदम हुए वितूंगा बस कमबक तो कोली हो जाओ पे कोली बाग जगर को तमाशा गाह बना के रखता है हाई हाई बादा तो कर रहा है बिचारा अर फिर मैं पडेशन अर्फिर मैं जानेया जाओ अपारा अपारा ओब जाओ की अरे चार है माग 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 अम्मी जान में अंदर आ सकता हूं? क्या रहे वीड़र? आ जो बेकार अम्मी जान देखिए मैं आपके लिए क्या लाया हूँ? पीर साप के मजार कता पर रो जी ते रहो बेका तुम मेरा कितना ख्याल रखते हो और अम्मी मैंने आपके लिए दुआ भी मांगी है कि अल्ला हापको जलसी अत्याप करे और इंसाल हजे काबा और स्यारत मदीना मुनवरा से मुशर्फ पर्माए आम्मी वो तो हो गाही बेता मगर तुने अपने लिए चांशी दुलहन क्यों ना मांग लिए? अम्मी वो तो बिन मांगई उनका करम हो गया भाईजार एक करम मुझ पर भी हो जाए ये पहरित बेख लीजी महमानों की परसो मेरी सालगीरा है अरे हाँ बेता शादी के बाद मेरी बेती की पहली सालगीरा है नहाय धूमघाम से मनाऊंगी देखो तो किस किस को बुलाया है सुल्ताना बेगम दक्या खातून अस्करी बेगम नवा वेगम सब तो हैं लेकिन असलम और शादा का नाम नजर नहीं आता है क्यों? यह देखे नम्मी है तो आखर में आखर में नहीं बेटी इन दोनों का नाम सबसे उपर होना चाहिए बच्पन के दोस्त हैं मेरे बेटे के मेरे लिए जैसे तुम दोनों वैसे वो बलके शादा की वालिदा और दरोगा साब को भी दावत दे दो बाकी रहा असलम मेरा सबसे अजीज दोस्त अमी वो मुझे इसलिए भी ज्यादा प्यारा है दुनिया में अकेला है वेचार ना बाप है ना माँ है एफ़ा ना कहो बेटे मैं जह हूं उसकी माँ की जगह खुदा बक्षे तुम्हारे अबबा मर्हुम कहा करते थे जिसको सक्चा दोस मिल गया अला सलामत रखे तुम तीनों को और तुम्हारी दोस्ती को जाओ सालगेरा के दावत नामे लिखवाकर तक्सीम करवागा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 हुआ दो है पत्स अप्रण दो कि वाल टो कर देवा दो बहुँ दो कि अजाई लुब कर दो कि प्रपीबर, नहांने आज कहा बर्गेशाब के साथ को, किसी का पता ही नहीं है फ्रपीबर, प्रपीबर, फ्रकेशाब के कि अजके जिना जपीमान कॉनना कि अजिर्पट्ट्ट्डर, जिर्पेशाब के अ. आहीं, बच्यो. जएसे जीमी, I'll come. ब कर दो दोंगेशाब के। ह कर दो, शो uzब हु दूटे नचीव 2020 हम कि ऩठे री वादन दुटे भी रहुन, दूज ब म다म हऊते हैं अच्छी जग है, तो भी यहीं पर आज़ा, बहुत मुलाएंगा यहां बैकर खाने तो बहुत मजाएगा, किसके किस्वेर है यह? यह रिहाना के भाई की है शायद, क्यों? जैसे मैने ने पहले कहीं देखा है, खौब में देखा होगा यह और मेरे खौब में? शायद बहुत हसीन समझते हैं शायद अपने आपको जो इतने छोटे कमरे में इतनी बड़ी तुस्री चान रखी है नहीं भाई, शक इसो कुछ इतनी बुरी नहीं है अरे हटो भी, तुमारे लिए होगी, आओ, मैं दिखाती हूँ सबसे पहले तो पेशानी देखा जैसे मुल्सकाल्टी की पुरानी बेमरमत कड़ा उन्ची उन्ची और यह ना जैसे जली हुई रोटी पे बुना हुआ बैंगर और यह मूह, मूह तो ऐसा है जैसे लेटर बॉट तो ख़ट डाने वाला होता है न है, ऐसा ना कहो कहीं रिहाना ने सुन लिया, तो क्या कहें पुर्टी का खा रही हो और उसी की भाय की पुराई करती रिहाना, मैं कहती हूँ अगर यह हज़र्ट कुद भी सामने आ जाए तो भी यही कहती और अगर यह बिगड कर कुछ कहते तो यह अरी माह, क्या देती तो अरी ठीर हिसी मैं कुछ पहना नहीं नहीं बड़ी पदला में होगी और अगर उन्होंने खुदी रहाना केखिया तो अरी नहीं पधली Conference us मां अची शर्मा के ये क्यों सब पर्दानशी शर्मा के ये क्यों सब पर्दानशी आचल को समारा करते हैं शर्मा के ये क्यों सब पर्दानशी आचल को समारा करते हैं कुछ ऐसे नजर्वाले भी हैं जो छुप छुप के नजारा करते हैं शर्मा के ये क्यों सब पर्दानशी आचल को समारा करते हैं बेताग निगाहों से कह दो जल्वों से उलजना ठीक नहीं बेताग निगाहों से कह दो जल्वों से उलजना ठीक नहीं आना संभल के पर्दानशीनों के सामने जुकती है जिन्दगी भी हसीनों के सामने मैं फिल्म में खुसन की जो गया शान से गया जिसने नजर मिलाई वही जान से गया बेताग निगाहों से कह दो जल्वों से उलजना ठीक नहीं जल्वों से उलजना ठीक नहीं ये नाजों अदा के मत वाले बेमोद भी मारा करते हैं बेमोद भी मारा करते हैं ये नाजों अदा के मत वाले बेमोद भी मारा करते हैं शर्मा के ये क्यों सकु परदा नशिया तिल को सवारा करते हैं कोई न हसीनों को पूछे दुनिया में नहोंगर दिल्वाले दुनिया में नहोंगर दिल्वाले भोई न हसीनों को पूछे दुनिया में नहोंगर दिल्वाले नजरें जो नहोती तो नजारा भी नहोता दुनिया में हसीनों का गुजारा भी नहोता ओ इन हसीनों को पूछे दुनिया में नहोंगर दिल्वाले दुनिया में नहोंगर दिल्वाले जो चुप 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 नजारा करते हैं चेड़े न मुहबत के मारे इन चांद से सूरत वालों को इन चांद से सूरत वालों को अर्ज कर दो ये नुक्ता चीनों से के रहे दूर नाजनीनों से अगर ये खुश हो तो उल्पत का एहतराम करें अगर जरा भी खफा हो तो खतले आम करें चेड़े न मुहबत के मारे इन चांद से सूरत वालों को इन चांद से सूरत वालों को ये शोख नजर के खंजर भी सीने में उतारा करते हैं आरे शर्मा के ये क्यों सब तो पर्दा नशिया चल को समारा करते हैं पिखने तू तरसल मैं तुझी को देख ला था मैंने तुम्हारे साली गरा के लिए बहुत खुबसरोत हार खरीद आ जी हां जी हां ये बहुत मेरी बात है भाए जाएं क्या है अगर इनमें से कोई देख लेता तो मेरी नाथ कट जाती मेरी कोई सहली भी ना थी तुम्हारे चला जाता हूं अच्छा बाबा नहीं होंगा जा अपना काम कर दो क्या है म्यां तेकर मेरा एक काम करेगी तकार एक हाजार काम कर दो अच्छा बाता देता हूं वह लड़की जो रेश्मी टुपट्टा ओड़े हूए ना जिसमें कामदानी के फूल लगे हूए है यह देख शीख टोड़ा है यह पो कहां से मिला यह फिर बता मों जाए अच्छा और देख किसी से कुछ हुआ सरकार मेरी यह मज़ा कर वो यह हां सब हो जाएगा तुकाम तुकार अच्छा बाब लाओ लाना हम तुम भी बदर ले नगर यह तो फटा हुआ है क्या करो जी इसको एह चले खुगा दे यह लो प्रिर्ट हुआा हुआ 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 नचेए लाटहा हुआ हुआ हुआ- प्रिर्ट लाट आ ЗЕ chuck desc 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 में दिलबादानी तुमारा का है दिलबादानी ऐबानो बीबी मुबारख हो जिस बात मुबारख बात देरी ही नसिवत ये तो नहीं बताउंगे मगर समझ जाएए जिलबादा अबबादा गजात ऐसिये अपनी मारे की हैं वह तो जो आगन अन्री शहाव है उपनी की साथ जादी है आए अची तरह से मुलू है न इस देवरी पर आने से पहले मैं उन्हीं क्या नावकरी करती थी है खासे अच्छे तालूब के दार है अल्ला रखे साथ जवान बेटी हैं और ये एक साथ जादी है लड़की से एची तरह से वाख़ियत है ना? इन्हीं मिया क्या बात करते हैं वो तो यू कहो कि काम काज की वज़ा से फुरसत नहीं मिलती वन्ना रोज आना जाना था जाए सच याप बाई लिए ना, अब दोचार रोज में बचाओंगा क्या कहना होगा जांकर समझें? बिलकुल समझें सरकार, एक तब समझें अरी कबभा, योर्गी निशानी तो देभी जाँ दिल को कुछ तो करार रहे है हाई हाई मिया, इतनी ही बेकरारी अमा अंदर होगे नवाज सहाब शैदा? शैदा आओ भई आओ अमा अकेले ही चले है? जी, अकेले ही नई खास्तार भी हादिर है आदा वज़ा अमा अलम, भी कहा खैब चेकन दिनों से? बहुत मस्रूफ, मगर आज आना ही पड़ा एक तो रहाना की सालगी राथ और दूसरे तुम्हारे मौमले की खुशकवरी जो शैदा से सुनी तो सारे करमकाथ छोड़कर मुबारकबार देने चला है चलो फिगला तो ये पसर मूम होकर कहीं तो तब यत आई ये बताओ मूह कब मिठा कर आ रहा हो अभी नहीं यार पेले पता तो चल जाने तो मेरा मतलब है अगले जुवे रात पर नहीं भाई अब इसकी जुरूद नहीं रही वो तो अहा जियान अबीबी ने आप दोनों साहिवा को सानाम कहा है अच्छी बात है समझ गए हमारी तरफ से जवाब में ये दे दे ले और ये हमारी तरफ अम हां वो बात तो रहे गए क्या करे से मारियाना की सालगरा में वो भी आई हुई है क्या कहा हाँ यही तो नसीवन से पूछ रहा था कि तुम लोग आ गया ये भी मालूप हो गया कि महले में आगा नन्नी साब जो है उन्हीं की साफ़जादी है वो ये देखो उनकी निशानी बड़े उस्ताद हो यार कैसे मिला ये दुपर टिकट उपर आई है मियाया क्यों और दिल पे चोट लगी क्या है । हम पीश पे चोट दे गयी है क्या कै रहे हूँ है क्या लहरदार चोट है थालीम ने क्या बल खांके मारा होगा बेकुल नाजन की तरह क्या कर रहे हो हमा बिलकुली लग्रात क्लाश हाची शुरू करती नहीं देखो सिर्फ तोप का गोला ही आजमाया नहीं गया वरना तमीजन ने दुनिया की कोई चीज उठाने रखी और सब पैगे है हयादार होते तो धूब मरते हैं वाकई है छोड़ो इस बात को अब तो लड़की का पता चली ही गया चक मंगनी पट ब्याद चलो अभी तैकी आते अरे मगर ऐसा भी क्या है जरा आख सोच समझ लो अगर उन लोगोंने रिष्टे से इंकार कर दिया तो अमा क्या बात करते हो शैदा अस्लम की बात तुम्हारी ज्यूतियों के तुफैल सारे लखनों में कोई नहीं चाल सकता क्यों मैं क्या करते हो चले आ कल तुबाद अमा हाँ यार यह तो एक एक मिनिट मश्किल से गुजर रहा है लो भई एक और गए अब रहे तुम सो अल्ला मालिक है अच्छा वह चलते हैं अब क्या घजब कर रहा अब जखम की थंड़क के लिए नुस्खा याद आजिया यह जो डुपट्टे का टुकड़ा है ना इसको जलाकर मक्षन में मिलाकर मरहम बनाकर जखम पर लगाकर बवक्त तकलीफ आजमाईए आईए मेरा मतलब है तालीम अलीम क्या है साथ जादेग यह मेरा मतलब है कुछ खेलते वलते तो होँगे खेल जहां हुड़ुडवा ला जबाब खेलते हैं यह कौन सा खेल हुआ साथ यह वो खेल है इसमें एक शक्स दो को अपनी पीट पर लाज लेता है और 10 मिल भागता माशा अल्ला, माशा अल्ला, भाई अजीव अजीव खेलें और नाम जीव बस अब इतना और फरमा दीजे कि कुछ मकान, जायदाद, इलाका अजी ये भी कोई पूछने की बात है जी जंगली गंज, बेगम गंज, नवाब गंज, मकबूल गंज, महबूब गंज और तोब दर्वादे में 20 अवेलियां और 60 दुगाने, मलियाबाद में आम अमरूद के 200 बागाद, और जमीन दारी माशा अल्ला, माशा अल्ला, अच्छा तो अब इस विश्टे को करीब करीब तैस समझिए मैं जरा किबला अब्बा हुजूर से मश्वरा ले लूँ, क्योंके उनका फैसला ही आखरी फैसला होगा आपके अब्बा हुजूर? जी हाँ, वो अपने अब्बा हुजूर के महा गए हुए यानि के आपके अब्दा हुजूर अपने अब्दा हुजूर किया गए है माशाला माशाला तो हम लोग एक हफ्ते बाद आए बास बास बिल्कुल ठीक है आदा वास आदा वास असलम्या मालूम होता है पूरा खांदान आपे हयात की और वहे जल्दी से निकल चली है जरा हाथ दें जीजे नवाप साफ जरा इदर तो शरीफ लाए आदर हो देखिए आप लोग का मज़बी साल हज के बारे में क्या है मैं बिल्कुल नहीं जाना मगर डाक्टर की इंतियत से मेरी राय नहीं कि यहाद को जाए इस मर्टबा बीमारी नहीं बहुत कमज़ोर कर दिया है तो चुछ उसन दिल को आराम की सख्स जरूरत है अगर हो सके तो आएंदा साल के लिए मुल्पी करवादी जी यहाद यूं किया जाए कि इनकी बजाय किसी और को भीज़ दिया जाए क्यूंकि बीमारी और मजबूरी की हालत में हद्य बजल भी हो सकता है मेरा मतलब है इनकी बजाय कोई दूसरा हज का राय तो शरा के मताबिक हज इनी का होगा मेरी राय में तो यही ठीक है हजरत अगर कहीं आप ही इस नेकाम के लिए तैयार हो जाए तो मैं आपका बहुत शुक्र गुदार होंगा और वालिदा साहिवादी जी मुझे कोई आतराज नहीं मगर मगर क्या फरमाईए मैं जरा बेगम साहा से कुछ बात में करना चाता हूँ बड़े शौक्स ने अंदर पर्दा है आवाज दे लीजिए मैं जरा डॉक्टर साह को साह जाता हूँ जी आईए डॉक्टर साह करते हैं अल्ला का फदल है बेटे मौली साह में क्या रशाद फरमाया है मौली साब तो तयार है विचार मेरे लिए हचकर आएगी लेकिन उनकी लड़की जवान है उसकी शादी कि ये बगएर कैसे जा सकते है उन्होंने साथ तो नहीं कहा सिर्फ ख्याल रहर किया है कि तुम्हारे ही साथ हो जाये तो अच्छा है जी मेरे साथ हाँ बेटे मैं भी यही जाती हूँ कि मेरी दोनों मुरादे एक साथ पूरी हो तुम्हारी शादी और मेरा हज़ फिर लड़की सीरी सादी है खुबसूरत और सा में एक मगर अम्हारी यह तो आपके वादे के खिलाफ है आपने मुझे शादी के मामले में पूरी आजादी दे रखी है पिर यह क्यों अरे बेटे बात यह ऐसी आगल है क्या तुम चाहते हो कि मेरा हज नहो अगर मेरे हालत ना गेर गई होती तो डाप्टर साब मना ही क्यों करती फिर जिन्देगी का क्या भरोसा है ऐसा न कहिए अमी जाद अमी अमी अगर यूँ हो अगर यूँ हो कि मैं अपने बजाए किसी और को पेश करूँ मेरे मतलब है कि मुझे हर हालत में बेतर हो तो मेरे बच्ची मा की नजर में अपने बेश्टे से अच्छा कोई नहीं होता बुलवाँ मालवी साब को नहीं अमी जान, अभी में मुझे कुछ सोचने का मौका दीजिए अच्छा तो सोचने वक बहुत कम कल तक माल्य साब को जवा मिल जाना चाहिए कल तक, अगर आओ कल तक, अगर झाओ आओ कर दो कर दो कर दो कर संगुता जी मैं इशाकी नमाज पनने के लिए जा रहा था आप एस वो और इसाकी नमाज बोल जा रहा था अरे बाई अपना यही तो ठीका ना एंग ज़नों कहां लेकिन आप इस वक्त यहां में मैं तुमसे कुछ पूछने आगा। ज्या शादी करोगे, शादी किस से तुमिज़े से ऐखते हैं। इस वक्त को मुसकता है या वे शड़ा आई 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 चैन नपड़ता होगा यह तुम्हे पहले ही जानता है आज की आख करेंगे और नींदे खमारी अराम हो नहीं भारी इसके अलावा है कुछ जरूरी बात वाके तुबैठिये अरे भी मुझे बुला लेते हैं हुदूल तक्रीफ क्या भी रात चलो एक ही बात है मैं आगया तो कोई बेदती हो गई या शान गट गई तुम भी नहीं सोय क्या कर रहे थे हिसाब कहे कर आपके आपके नहीं बैठने दोगे चला जाओं क्या इस मकान से जिसे तुम्हारी महरवान्यों ने खड़ा के हैं सभी कुछ तुख हो चुका था मेरे दोस्त एक जान रह गए थे आज वो भी नो होती जो तुम ना बचाती और किसी लाइब तो हुआने कम से कम मुझ से तो कहलेने दिया करो बस कह चुके अब मैं भी कुछ अर्ज करों कि इतनी रात गया मैं इहां क्यूं आया हाँ फर्माइए यह तुम तो जानते हैं कि इस बढ़ापे में में जान सिर्फ दो चीदों की खायश रखती है एक मेरी शादी है दूसरा उनका हज और हज का सब इंतजाम भी हो गया और डॉक्टर का कहना है कि उन्हें खुद हज के लिए ना जाना चाहिए अच्छा तो फिर दैक यह हुआ है कि हज के लिए किसी दूसरे आदमी को भी दिया जाए इसके लिए मौली सब चुने गए हैं और वो तैयार है मगर यार मुश्किल यह है उनकी लड़की जवान है और जब तक उसकी शादी ना हो जाए वो नहीं जा सकती है अब अतनी जल्दी शादी के इंतजाम और कहीं तो हो नहीं सकता यहाँ आजमीचान मुश्से करदेना चाहती है तो तूस्हां हां और मैं क्यों नहीं करना चाहता ये तुम खुद ही जानती है ऐसी हालत में अगर में मौलवी साब की लड़की से शादी करता हूँ तो असलम मेरी सारी उमिदों का खुन हो जाएगा तो होना क्या चाहिए मेरे दोस्ते मेरी खुशियों का जिनादा अगर तुम उड़ता हूँ नहीं देखना चाहते हूँ बलके यूं कहो कि मेरी जिन्दिग्यों को तबाही और बर्बाजी से बचाना चाहते हूँ तो ये शादी तुम का ये बस इतनी सी बार थे अभी चलो सेराबान के असलम असलम मुझे तुम से यही उमिद दी तुमने दोस्ती खाक अदा कर दिया मैं भी जाकरम भी जानते कहता हूँ हाँ एक पास सुन लो साब साब मैंने खुद उस लड़की को नहीं दे दी लोग कहते हैं कि अच्छी समझ लो भाई ये मेरी किसमत त्यारे मियां इसे कहते हैं इत्फास कि तुम से पहले दुला बन गाओ और खुदा ने चाहा तो दुलहन भी तुम से अच्छी होगी इतनी की रश करोगे जो कभी सामना हो गया आज़ हामे की Gothic मेरा यार बना है दूहला और फूल खिले हैं दिल के अर मेरी भी शादी हो जाए दूआ करो सब मिलके मेरा यार बना है दूहला और फूल खिले हैं दिल के अर मेरी भी शादी हो जाए दूआ करो सब मिलके आज क्यों खुश्या देखके मेरा दिल भी ले अंगड़ाई मेरे भी घर हो धूम धड़का और पजे शहनाई आज क्यों खुश्या देखके मेरा दिल भी ले अंगड़ाई मेरे भी घर हो धूम धड़का और पजे शहनाई मैं भी सहरा बाद के बैटूं बीच भरी में पिलके मेरा यार पना है दूला और पूल खिले हैं दिल के घर मेरी भी शादी हो जाए दूआ करो सब मिलके वाए ए मेरे मालिक मेरे डाटा मेरे पालन हार यार को तूने दुलहन देती रह गया मैं ही क्वार ए मेरे मालिक मेरे डाटा मेरे पालन हारा यार को तूने दुलहन देती रह गया मैं ही क्वार मुझको भी मेरी बुल बुल दे दे हैं मैं भी हसूँ खिल खिल के मेरा यार बना है दुला और पूल खिले हैं दिल के अरे मेरी भी शादी हो जाए दुआ करो सब मिलके ए मेरे हम दम रहे हमेशा तेरी सलामत जोड़ी आज तेरे सेहरे ने भाईया मुझके कयामत तोड़ी मेरे हम दम रहे हमेशा तेरी सलामत जोड़ी आज तेरे सेहरे में भाईया मुझके कयामत तोड़ी मेरी भी आँखों में जागे ख्वाब नई मन भोगे मेरा यार बना है दूला और पूल खिले है दिलके अर मेरी भी शादी हो जाए दूआ करो सब मिलके मेरा यार बना है दूला और पूल खिले है दिलके अर मेरी भी शादी हो जाए दूआ करो सब मिलके मेरा यार मिला है दूला और पूल खिले है दिलके अर मेरी भी शादी हो जाए दूआ करो सब मिलके वालम से मिलन होगा शर्माने के दिन आए मारेंगे नजर सैयां मर जाने के दिन आए मारेंगे नजर सैयां मर जाने के दिन आए जाबूल का मोरे आंगन बिसरा छोटी रे गोरे सथियां नीर महाए घोंगट में मोरे लाज की मारी अखियां बचपन के वो दिन गुईयां यादाने के दिन आए वालम से मिलन होगा शर मारे के दिन आए वी संग मोरे नैन मिलेंगे धड़कत मोरी छतियां पी संग मोरे नैन मिलेंगे धड़कत मोरी छतियां मन ही मन में डूलूंगी मैं तो पीत की सुनके बतियां खामेंगे सजन बईयां बल खाने के दिन आए वालम से मिलन होगा शर माने के दिन आए मारेंगे नजर सैयां मर जाने के दिन आए देखिए मैं सुरत दिखाने के लिए आपको मजबूर नहीं करूंगा यह अपने नसीब और आपकी मर्दी पे छोड़ता है मगर खुदा के लिए मेरी शकल जरूर दिखती जीए मैं काना हूँ मूँ पे चेचक के यह बड़े बड़े ताल है रंग अफ्रीका के हप्षियों से ज्यादा काला है और सामने के यह दो दांत पिलकुल हाथी के दांतों की तरह बाहर निकले हुए हाथ कहाँ सुभान अल्ला है वाके चौधी का चलान दो त्यारे मियाने यह सबसे बड़ा आसां किया है अश्ड़ मिया वहता की टांगा हुए अरी कमवख्त तु क्या जाने महबद क्या होती है अथि देख थारा बदन थूक रहा है हाँ मिया थूक रहा होगा होगा अरी बड़ख्त मुझसे दूए निकलता है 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 सीवा जी लिए मेरे मुझे भी धुआ निकलता है? ना मिया, मेरे मुझे कभी धुआ नहीं निकला हाँ मेरे बाप भी मुझे निकलता है वह जब भुक्का पीती जा बाबा चा अरी जा को सलाम उपया मिल ले आ आय हाय मिया, सबर कीजिए शाम तक की तो बात है बड़ी मुश्किलों से राजी हुएं सामना करने पर वो भी इसलिए कि आज उनके वालिद की लाके पर जा रहे है फिर शायद मौका मिले ना मिले नसीबन तुब बहुत अच्छी है वागर शाम को कितने बज़े सरकार मुझे चिराग जलते ही बुलाया है मैं मही मिलूँगी आप किसी तरह छुपकर पाई बाग में पहुच जाईएगा बस अगर मेरा काम बन गया तो हीरे की ये अंगुठी तुझे नाम में दे दूँगा देख कितना खुश हो गया मेरा दिल देखो सरकार ये तो इस तरह चले जैसे रेल का अंजल चक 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 अरी कमबक्त ये तो मेरी घड़ी है दिल तो इस तरह है अबबा का दिल तो इस तरह है जल अबबा की बच्ची जा यहां कुछ नहीं मैं नसीवन से पूछ रहा था कि असलम की बीवी कैसी है बहुत तारीफ कर रही है मैंने जो कहा तक तुस्ते तो तूने नहीं मानी मेरी बात खेर असलम की तू अपना ही लड़का है गरीब घर किया लेकिन साव में एक है वो लड़की लेकिन अमी जान मुझे हजारों में एक चाहिए ज्यादा से ज्यादा एक महीन फिर देखेगा क्या चीज़ लाता हूं कासम खुदा की अमी जान इसकदर हजीन है कि सारा मकान जगमगा होते हैं यह सारे जाड़ फानु सुतार कर रख देने पढ़ेंगा अमी आप तो मजाग करती हैं आफिर हम भी तो सुने कौन है वो अमी क्या हूँ जो आपको बता दिया आपके खोश उड़ जाएंगे देखिये तो सही मेरे खोश ज्यादा तो तू उड़ने लगा है किसी परी के पीछे मेरे बच्चे जल्दी का कोई भी हूँ घबराये नहीं आमी बहुत जल्द फैसला किया देता हूँ हामी आज शाम को मेरे इंतदार ना कीजिएगा असलम कि हाँ मेरी दावत है मेरे नसीब ये काम लाजबाब क्या कि तुम को लाख हसीनों में तखाब क्या हाला जाए भी अमा अचन कहाँ लुबाब अमा कहाँ भाई आईये मुबारखो मुबारखो क्याड़ी मिया बीवी मुबारखो भाई बीवी मुबारखो क्यों यार दुलहन पसंद है भाई तुमारे आयसानों से सुबुक दोस्तों क्या होता रोज बरोज दपता ही जा रहा हो खुदाक्ती कसम क्या चीज होता कि यह तुमारे हाथ जिसने मुझे तौफ़ा दिया अमा अटो यह क्या भाई आते और भाई मुझे तो यह पेशानी चुमा दो आ हाँ हाँ पुर्बान जाओ इस मुकदर पर जो चीज सूजी सो उलती अमा तोफ़ा देने से पहले देख तो लिया होता है शैयदा बल्ल्ल हमेरी वारी लगव में है शैयदा ने देखी है फूलो इससे खैनल के इस उब कित्रस निराली ने में छोड़ो यह बाटे भई झल्दी से खाना एक। जलूरी काम से जाना है reference आपकेट बहुत होलकाती है, कैसे सामना होगा, एक बात थे तो नहीं निकल सकेगी मेरे मुझे, अरे वीपी, तर किस बात का, मैं जो हूँ, साथ खड़ी रहूँ, नहीं बाबा, मुझे नहीं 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 करते जाका, आज हार वीपी, क्या गजब कदी हो, वो तो दिन से ही जुदार खाये बैठे थे, वो वर्टी खाने के पीछे जो बेड़ है उसे के नीचे अंधर ही खड़े ही बिचारे, अभी कंबक करिमन भी नहीं गई, वर्ट्व साफ कर रही है, आमा ऐसे नहीं ठेरो, अब ठीक है, बल्ला क्या जचरी हो, आमा शैदा, शैद इसी का नाम महबत है शैदा, एक आग सी है सीने के अंदर लगी, लो होगा या जब तो आग संदी होगे, कौन है बसमीशा, वह माँ, है यह क्या हुआ, जिपीजी, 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 बल्टी खाने के पीछे चोर खड़े हुए है, यूँ तरह वह मैं करिमा निकल य अच्छी वात है, तो बैटे रहिए धुनी रामाय के, अगर गोरी आए गई तो हूँ आ नहीं तो हूँ आ आप यही धैरिये, मैं बुलाए लेती हूँ, हाँ जाने कहां मरगी ये कंबख नसीबन, आमा कुछ तिकड़ में लगी होगी अच्छी बात है ये क्या कह रहे है आप ये वो नहीं, मजा कर रही हो क्या ये क्या कह रहे है आप ये कि अच्छी पागिए पागिए अच्छी पागिए चौद्वें का चांद हो या अफताब हो जो भी हो तुम खुदा की पसम लाजवाब हो चौद्वें का चांद हो या अफताब हो जो भी हो तुम खुदा की पसम ला जवाग हो, जौदरी का चांद हो जुल्फे हैं जैसे कांधों पे बादल जुके हुए जुल्फे हैं जैसे कांधों पे बादल जुके हुए आँखे हैं जैसे मैं के प्याले भरे हुए मस्ती है जिसमें प्यार की तुम वो शराब हो चौदरी का चांद हो या फुताब हो जो भी हो तुम खुदा की पसम ला जवाब हो चौदरी का चांद हो चेहरा है जैसे जील में हस्ता हुआ कमल चेहरा है जैसे जील में हस्ता हुआ कमल या जिन्दगी के साथ उपे छेडी हुई घजल जाने बहार तुम किसी शायर का खुआब हो चौदरी का चांद हो या फुताब हो जो भी हो तुम खुदाग कसम ला जवाब हो चौदरी का चांद हो होंतों पे खेलती है तब सुन की बिजलियां सजदे तुमारी राह में करती है कैकशां दुनिया या हुसन अ इश्क का तुम ही शबाब हो चौद में का चांद हो या फुताब हो जो भी हो तुम खुदाग कसम ला जवाब हो चौद में का चांद हो चौद मानना पड़ेगा इसमें तुम्हारी भी गलती है तुम्हें साथ ले जाने के भजाओने रोकना चाहिए था अमा वाल्ला किस मर्दूत को पता भी हो बताया तक नहीं तुम्हारे यहां से खाला खाके निकले और सीधे वहां पहुँचे मामना देनी में तै करके सरे शाम नसीवन को भेजी चुके थे अच्छा वहां जो हुआ सो हुआ अगर ताज़ुद तो यह है कि वह लड़की भी नहीं थी जिसको प्यारे मियाने पहले मेले में और बाद में मकान पे दिखा था क्या कह रहे हो शैजा हाँ भई नजाने कंबख्त नसीवन की क्या चालती है इसमें जो खामखाद उसी लड़की से भिरवाना चालती थी और क्यों यह खोदा बहतर जानता है वो कंबख्त है कहाँ जर अब पूछो तो सही क्या मतलब था उसका अमा वो कली से लापता है आई ही नहीं ड़के मारे रूप फर्दा हो गया है तो श्रीव ने चलिए मैंने कहा आली जान अवाब प्यारे मिया साहब अंदर आ सकते हम लोग आये हुजूर आये तश्रीफ लाइए क्यों अभियत तो ठीक हो गया होगी और दर्द भी कम हो यह गया होगा यह चोट कहते लगी शैदा आदर वर्देटीदा मैं पूछती हूँ यह चोट कैसे लगी जी वो चोट अहां अहां आओ देखाना ताव सर पर पाव रखकर भागे आगे आगे यह और पीछी पीछे में और मेरे पीछे चार लचबास है हाई अल्ला कहीं जाका डालने गए से क्या इस जी नहीं चैंची जानी यह किसम का खेल है सुर्तान आला मुजूर नभाब बाजीद अलेशा को यह खेल बहुत पसलता मगर यह कौन सा खेल है निकोडा जो राथ ही में ख्यला जाता है दीन ही झी नहीं ख्यला जाता है ठाथ फूरसत ना उ तो राथ ने भी खेल करकते है ऐसी फिर पावन भी महीं है तखना बाबानण आज से इनका रात को निकलना बंझ यहां चाची मेरी गेत यही राधे है इसकी बीवी मैंने तुमें दे दी और तुम इसके लिए बीवी नहीं ढून सकते कान खोल कर सुन लो मैं तो इसी चांद में इसकी शादी करूंगी अगर तुम लोग ढून लाय तो खैर वरना जहां मेरा जीच आएगा कर दूंगी एक ना सुनूंगी यह तो हम अच्छी तरह जानते हैं कि यह हसरत उस मेले वाली लड़की के बगएर जिंदा नहीं रह सकते हैं बलकु ठीज है कल चुमे रात है हम और शायदा फिर उसी दर्जा से शुरू करते हैं यह तो मैं पहन चुकी हूँ उस रोज वो देख भी चुके हैं कहते थे कयामत बर्बा कर रही हूँ रखो अलग इसे कयामत का बार बार आना चीक नहीं है मज़ा तो जब है कि सिर्फ सूरत और सादगी पर मरना जीना हूँ है अल्ला है अल्ला क्या होगा आपको है अल्ला बोली भी क्यों आप डर गई जाइए मेरे तुझी धक से हो गया किसी की जानगी आपकी आदा थेरी जान तो मेरी जाएगी किसी दिल तुमारे भूसन पर हाटा ये भी बेगम एक बात तो बताओ कोई तुमसे भी हसी लड़की है इस शहर में क्यों नहीं इतना बड़ा लटनों पड अधा है हजारों हमें से अच्छी है मैं नहीं मानता तो ना मानिये ये आज कहां की तैयारी हो रही है पीर साब की उर्स में जा रही हूं अम्मी जानने बुला भीजा है आपको कोई एतरास तो नहीं बिल्कुल नहीं जुरूर जाओ मैं भी वही जा रहा हूं बड़ा लुस्फ रहला हूं अब समझी के हसी लड़की की पूछगज क्यों हो अगर अब क्या करेंगे पूछकर मैं तो आपके सर मन दी गई हूं दर्गाह जाना भी फुजूल है और किसी की तलाज भी तुम्हारे सर की कसम आज तक नहीं किया आज जा रहा हूं वो भी किसी खास वज़े तो अच्छा शोदों और गूंडों की तरह शरीफ और तो ताक्जा का मौका मिलेगा क्या मतलब तारे दोस्तों से तुम्हारा सामना करवा दूगा और इतना तंग करूंगा कि वहां से मेरी जूती मैं निकाब डाले रहूंगा अच्छा देख ले ना यूही सही अम्मी जान आदाव जमीला मेवारी बेटी चश्में बदूर कितनी अच्छी लगती है तुम्हां जमीला आदावत भीजन जिती रहो अरे भाई कहां भूल पर ही आजी रख नहीं कसम से पूर्चती नहीं मिलती और आप भी तो भूल गए कभी जांकते तक नहीं कि मर गई या जिन्दा है आयाय मरे तेरे दुश्मन जो मुह में आया बखने लगी अच्छा आप एद पर आएंगे हम दोनों भाई इस वक्त मैं दुकान पर जा रहा हूँ अकमल तनहा है आदावमी जी तिरो बेटा चलिए अमी तयार हो जाईए कल तो हम उरुस में जाने सके आज आप के साथ चलेंगे अच्छा बेटा मगर ये सब गहने तो यहीं उतार दे वन्या कमबक्त कितने चोर गिराकट वा होते हैं देख उस मरतबा पहुंची जाते जाते रह गई खायर वो तो घरी की थी ये तमाम जेवरा सुस्राल के हैं एक भी गया तो ना कट जाएगी लोग कुछ का कुछ नों समझ वैठे अच्छा में बस छोटी छोटी चीजे रहने दो और किसी फकीर तोले को न जिक आने ही न देना मैं बुलाती हूं कुलसम रुकईया और उसकी महा को पाच चवणी का सवाले बावा जो दे उसका भी भला जो न दे उसका भी भला ये दुनिया गोल है उपर से खोल है अंदर जो देखो प्यारे बिल्कुल पोलम पोल है ये दुनिया गोल है उपर से खोल है जितने हैं दुनिया गोल है उपर से खोल है जितने हैं दुनिया वाले फिरते हैं जोली डाले कोई मुराद मांगे कोई आउलाद मांगे कोई मोहबच चाहे कोई हुपूमच चाहे कोई तकदीर मांगे कोई तस्वीर मांगे कोई तकदीर मांगे कोई तस्वीर मांगे सबके गले में भैया अर्मानों का डोल है ये दुनिया गोल है उपर से खोल है अंदर जो देखो प्यारे बिल्कुल पोलम पोल है ये दुनिया गोल है उपर से खोल है चांदी सोना ना मांगू रुपया पैसा ना मांगू खोली बंगला ना मांगू कपड़ा लक्ता ना मांगू घोडा गाड़ी ना मांगू कुर्ता धोती ना मांगू परवर्दिगार मेरे उसका दिदार दे दे एक पोटो का सवाले बावा बेट अब तक नहीं मिला परवर्दिगार मेरे उसका दीदार दे दे जल्दी मिला दे मेरी दुनिया डावा डोल है ये दुनिया गोल है उपर से खोल है अंदर जो देखो प्यारे बिल्कुल पोलं पोल है यह दुनिया गूल है ऊपर से यह कां से मर गए प्यून बदलो मेरे मौला बुलाल मदीने मुझे लगे मौत के आन पसीन मुझे मेरे मौला बुलाल मदीने इसे नहीं बाबा मुझे अच्छा बेटा अच्छा लंबी उमर हो उपर से खोल है अंदर जो देखो प्यारे बिल्कुल पॉलम पॉल है ये दुनिया गोल है वाई क्या बत्त मीसी उपर से खोले भाई हरी शेदा तुम मेरे वाली साम मलकुल मौत जा रहे हैं तुम उनके पिछे लग रहा हूं और वो वो लोग अभी तक निया है मैं सब देख चुका हूं जाओ जल्दी से कभी पनक कर ना जाए जाओ जो दे उसका भी भाला जो ना दे उसका भी भाला अमी अमी ते ली पहले पुंतो लेले हाँ बेटे लेलो जो ले उसका भी भाला अया आठाने के खुल दे दे ना जाओ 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 पकेर का सवाल पूरा हो गया बाबा तेरो भी सवाल पूरा करेंगे एक चादर हमारी तरह बिंगे जो बाबा दुआ हाथ मा बढाईजिए बेटे चमीला फूर लेलो बेटे अरे भाबीजान निसीमा जो हम तुम से नहीं बोले अल्ला जाने भूली गई जैसे मेनी भाबीजान दो चार रोज में तरो रहोंगी दो चार रोज में नहीं कल या परसूटक नहीं आओगी तो अच्छा नहोगा चछिबसे, चलो आपगे हाई को लोजरो कि दो को लौताव चलो बहुत आपगे हाई अचंपि गिरस्तार करके impolista認為 औस टोकेनें में लेओ या कि सितन दगा सिलो, बॉछो हमें कज जाथ 아में औरे कहा 되면 तलाशी होगी कैसि तलाशी हो कि ठोड़े यह क्या यह मामारी तिंड शब को हारे रहे अपाटो, क्या बात है ना? तुम मुझे छोड़ो, वो जो ठोली जा रही ना? उसमें जो काला बुरका है, वही है, तुम जाओ, तुम जाओ अरे, ला कमाला, चाओ कि मिलेगा? अरे, बात कमाले तुम्हें बात क्या रहा रहा था? अरे, क्या हो तुमे। अरे, अरे! लुझाब कि अब अब अंदर गई है सब यहीं खड़े रहो यहीं से लोटेंगी अगर उदर भी तो एट डर्माजा है हाँ उदर से निकल गई तो जाओ तुम उदर चले जाओ नहीं पैचानूगा किसे हो अमा साथ औरते एक साथ है उसमें जो काला बुर्का है ना पस वही है अमा जा जो ना यार जाओ जो दे उस काव भी भला जो ना दे उस काव भी भला अरे बाबा आप ना लाएको इस अल्ला वाले फकीर को पकर के लाएको उस तो खुदा का खौफ करो बच्चा अगर इन गधों को जरा भी खुदा का खौफ होता तो ये बेहुदा हरकत नहीं करते हैं कुछ परवा नहीं हमने इस गरे को मास किया अच्छा बच्चा हम चलता है अब जाता कहां है हुदू ये कोई पीर फकीर रही ये तो पका चार सभी सो बदमास है ये देखिए अरे ये बात है अरे जी हाँ खांदानी गिरा कथ है उल्लू का पठ्था लाम शिंग देखिए नहुदू किसी का केमरा मार दिया है अपा इस आठ नमबर मेरा मतलब ए ताज पोशी का मुस्ताफ तो मैं होई चुका हूँ लेकिन ये प्रोग्राम घर पर ही रखा जाए तो ठीक होगा खामोश बारूपिया पता ये भेज क्यों बदल लगता ये भेज ये भेज ये भेज हाँ वो इसलिए के बहुत से चोर उचक के पुलिस वालों का भेज बदलकर चोरी करते हैं उनको पखड़ना चाहता था तू बगता है अपा मैं सच कहता हूँ मैं तो उस नालय को पकड पखड़ना ये है वहाँ जाते शरी निकलो माल के दर चोरी का ये है ये है मेरा दस्वन ये है देखिए ये बटबार मेरा है साइब मुंशी जी लाई ये चैमरा मैं तो इसलिए लाया था कि छोरी करते वक्त इन कंभक्तों की फोटो खेच लूँ और आपको दिखाऊं लेकिन इन्होंने सब बना-बनाय काम बिगार दिया इधर आप देखा मुंशी जी क्या करने है शाबाश वाला शाबाशी की क्या जरूरत आप ही का तो बेटा है अले मुसर्रत आप कहां चले वे टाट यूही जा एक मामला और देखना है मेरा मतलब इसी टेप का नई नई ते बास मेरे पास आईए बेटी ये मुंशी जी मेरे बेटे के लिए एक ग्रास थंडा शर्वत मंगाई ये तो क्या गरम मंगाओं न थं अब इसका पीछा करना चाहिए अरे बबन मिया तो देना देखो तुम की जन्बी चले ये तुम की जन्बी चले ये मतरो शायदा अब शायदा को मारो गोली तुम जन्बी चले ये है अमा यहां क्यों खड़े हो इस घर में तो कहीं है वो इस घर में वा कहीं ताजब क्यों है तुम है इसलिए के मेरे चाचा का मकान है ठीक कहते हो ना गलत फेमी तो नहीं हुई अमा खबाल करते हो अरे भाई वही लड़की है काले बुर्के वाली पिछा करता रहा हूँ मैंने ठीक से देखा है वही लड़की है तुम्हारे चाचा की हाँ नसीमा नसीमा है सुरत है रहा है हाँ भाई बहुत सुरत तो फिर वही है चाओ यार अभी बैगाम दे दो और अगर बर्द खाने की जरूरत हो तो वहीं दे सीटी देदे अमा जाओ यार परेशान कर दिया तुम्हें लड़की बगल में और दिंडोरा शायर में लो सैकल पकड़ो अभ्यार दिल धरनी की जगा नहीं थी उस पर गर्द धूल की तौबा ही भली जी मैं आ सकता हूँ अशलमिया जी भाई जान हाओ बैटे आओ क tackling शि observed की फूली काम यॲब्ले से आरत अ वियुक्त क्यों दो कि हूं और यूंつ आक है जांत थोड है जैसे आप अरे भई बताओगी भी क्या बात है चलिए रहने दीजिए भाविजान ने मुझे सब बता जिया है कल आप लोगों में शर्थ हुई थी कि आप अपने दोस्तों से भाविजान का सामना करा देंगे और परेशान करेंगे पहले तो एक सहाब नवाब ये क्या नाम बताए था उन्होंने वो पिछा कर रहे थे फिर मजार के अंदर से हम लोगों ने देखा कि आप भी उनसे आ मिले कुछ बाते की और इशारे भी फिर तो हम लोगों ने ऐसी ऐसी तरकीवे की वो वो चक्कर दिये कि कुछ कख कुछ हो गया मुकर भाई-जान ऐसा भी क्या अपनी बीवी को किसी गयर मर्गों क्यों दिखाते है बड़ी खराब बात है अरे वो तो यूही मजाख वा था तुम्हारी भाबी से और आप भी ने उता दे रहे हैं आखिर बात क्या है बताईए ना जाओ बुरका रखाओ पहले फिर बताऊँगा चलो जल्दी चची अरे बेटा तेरे मुँ में घी शक करे खुदा की कसम अगर ऐसी बात है तो इसी चार्ट तो पकी कर दूँ आपकी तरफ से कोई गरबर तो नहोगी अरे बेटा तेरी जबान एक तरफ और सारी खुदाई एक तरफ मजाने जो फरका जाने बस तो ठीक है बेदर ती मेरे सैया शब्नम है कभी शोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले बेदर ती मेरे सैया शब्नम है कभी शोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले मतलब के ये रसिया है कोई इन्हे क्या समझे ये खुद भी नहीं अपने बस इनको खुदा समझे आज दंबर में ये तोला है दंबर में ये बाशा है बनते है तमाशा है और खुद ही तमाशा है और खुद ही तमाशा है रह रह के बदलते है दिन रात ने चोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले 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 हर एक अदा मेरे बालं की निराली है बाते है मोहबत की दिल प्यार से खाली है है आतत है बड़ी चंचल सूरत है बड़ी सादा आतत है बड़ी चंचल सूरत है बड़ी सादा हर जाई है हर जाई इन से कोई क्या बोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले अंदर से बड़े जालिम बाहर से बड़े बोले बाबा बाबा वक्त खतम हो गया है तो शरीफ ले जाईए हमारा वक्त अब शरू हो रहा है बच्चा अमा शहदा सहाब काहे कोई धोंग रचा रखा है कैचन लिये तुम्हें मैंने कहा हुदूर है तो है खैरियत कहे की अब दा हुदूर में जगा जगा पहरे बिठा रखे हैं और अगर घर में ठंडी आवरता हूं तो गर्दन साम लेते हैं पर रुक न सका शौक मेरा रख्मगरों से मैं आ ही गया उड़की मुहबद की परों से खाला दीबी ने सुन लिया तो ये मुहबद की पर कार के रख देंगी मैं उनकी कैची गायब कर दूंगा फिर करते काटेंगी देख समीगा एक दोस्त की शादी हो चुकी है दूसरे की होने वाली है अब बचा मैं तो फॉरन हां कर दो वरना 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 हां यही रंग लेकर जंगल की तरफ निकल जाओंगा और मरते दम तक जबान पर एक ही बोल होगा बेदर्दी मोरे सहियां चबनम है कभी शोले अंदर से बड़े जॉले बाहर से बड़े भोले यह देखी हमी यह है यह है कितनी अजीब बात है असलम की शादी मैंने करवाई और मेरी शादी असलम करवा रहा है वो भी अपने चचा की लड़की से है किताबों में भी यही लिखा है कि जोड़ा आस्मान पे बनता है और यह देखी हमी नौरतनहार कितना खुबसूरत है आपको पसंद है ना मुझे तो यह सभी जेवर अच्छी मालम होती है बेटे मेरी राय में तो इन्हें असलम के पास लेगा वो मिया भी जो पसंद करेंगे वही ठीक होगा क्योंकि जमाने के मताबिक उनका मजाख है और फिर हो सकता है कि वो लग लड़की से भी पसंद करवाले विश्टेदार क्या बात करिए अमी जान लाइए एए एए शुब्रा पर खेर जड़ा निगोडी तर पर बैठें और तुखाक उड़ा जा रही है बीबी जड़ा भर के लिए आप मर्दाने में चली जाएए तो रुक तो पहले है लुकि जारोजने बारोजने वारोजने लारोजने. हाला! शटरादे! ए शुबरातन जी बीबु देख दो नवाब साब आया है शायद प्रिखाना के भाई कहते उसे लेगे दुकान पर होंगे अच्छा बीबु जी ये कहा है कि मिया दुकान का शिक ले गया अच्छा मैं जाता हूँ मेरा सलाम के रेना दुको दूको दूको एक चर्चो तो सही क्याए उत्यों प्रेट दुकान के आपके अदनी है आज चले चलो मेरे साथ फॉरण बताओगे नहीं अमा यार क्या बताओगे आज तु फिर मर गया हूँ पहले हैं बुझाओगे अमा वो तुम्हारे हाँ आई हूई है वो कौन ओखो तौबा मेरी भाई नसीमा और कौन अमा हाँ मैं तो भूली किया था अज के लिए ये जिवरात लेकर गया था कि तुमसे और तुम्हारी बीवी से बदल करा मैं ठक का दर्वाजा खोला पिसमत खुल गई यक बारगी सामना हो गया अमा यार आँखें चुंदिया गई आय अल्ला के कर वो उस तरफ भागी और मे पसंद हो या ना हो यहार मेरी तरफ नसीमा के गले में डाल देना और यह अचानक तीदार का नजराना है चलो ना अच्छा वै चलता हूं जड़ा मुनीम जी आ जाए गड़ी खाली है बस आते ही होंगे यही बैंक तक गए हैं मुनीम को भी बैंक की सुझी तो किसी वारे है बैठ जाओने चबता है बैठों क्या खाक यहां सबर के बैंकर देवाला हुआ जा रहा है तो यू करो मैं हार लेकर चलता हूं नसीमा और तुभारी भादी दोनों को राजी करके बिल्कुल सामने बिठाता हूं तुम एकबार की दर्वादा खोल देना अ ताब और मैं आप दोनों सामने हूं जब दोनों उयला के से भाग जाएंगी तो हम यह भी फैसला कर लेंगे कि मुकाबले में किसकी वीवी अच्छी है जीते रहो मेरे दोस्त जब तक जी चाहे लाओ मेलाओ हाथ जा बात निकाली अच्छा तो मैं चलता हूं उड़के पहुचना हमाँ जादी चुको थमाँ जा पे से हादी जादी कुटी जादी आपके लूटी का। बीकम? बीकम? आ यह क्था है? हाई, कितना अच्छा है बड़ा खुषरत, मेरे ले ले लाहया अरे भई, पसंद है तो तुम्हारे ले ले भी आजाएगा ये तो नुवाब साहब में भीजा है किक के ले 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 बड़ा वो है कहाँ, पहले वो तो पसंद करने वो तो अभी नहीं आए, कबसे इंतजार करने है क्यों मदाद कर रही हो नसीमा ए नसीमा अल्ला जहलता है जूट नहीं वो अभी नहीं आए हाँ, अलबस्ताद के नवबाफ सा बात है वे धड़क उन्हें दर्वादा खोल दिया और मेरे सामना हो गया है अल्ला कहकर में तुभाग गया बड़े खराब है तुम्हारा सामना हो गया उनसे हाँ, मगर इसमें मेरी क्या खता कमरे में शुबरातन जाड़ू दे रही थी तुम्हार मर्दा ने मिसे लिए तो नवाब साहब ने नसीमा को नहीं तुमको देखा है तुम उन्हें पहचानती हो हाँ, इसी तरह एक धोका हो गया था उनकी बहन की सालगिरा थी उस दफ़ा तो मैंने ऐसा कस के बेत उनकी पीट पे मारा था अगर ये बात तुम्हें पहले क्यों नहीं बताई है हाँ मकाबिला जुरूरत किसी गायमर्द का नाम या जिकर मेरे जबां पे आता ही क्यों क्या सोच रहे हैं आप देखिया तो क्या हुआ को इतनी बुरी तो नहीं है अंधी हूं लंगडी हूं के लोग आपका मज़ा खुडाएंगे ये बात नहीं तो फिर क्या है बताईए ना पहले तो आप पानी लिया पहले तो एक सहाब नवाब ये क्या नाम बताय तो नहींने वो पिछा कर रहते तो फिर मज़ार के अंदर से हम लोग उनने देखा कि आप भे हैं से आमिले कुछ बाते की और इसारे भी फिर तो हम लोग उन ऐसे ऐसे तर्खीजे की वह हो चक्कर दिये कि कुछ का कुछ हो गया पानी जी क्या उस दिन उसमक तुम और नसीमा दोनों ने काला बुरके पहने लगे थे आप कुछ न कहता है तुम मेरा जानी दोस्त है तुम बता ही न फिर क्या बात है कुछ नहीं यूए तुम पानी नहीं नहीं खैला दिया तो अभी अब अब लीजी आपको मेरी वज़ा से तकलीती मैं माफी चाहती हूँ अब कभी मरदानी कमरे में नहीं जाओंगी पगली अच्छ में तकान जाता अब यहाँ नहीं में तुम जाओंगी अब तुम जाता अब शेख और मुजदन ही आशिक के जैन के लिए क्या कम थे कि तीसरे ये कमबख्त मुनीम भी शुरू हो गए अब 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 जाओंगी अब जाओंगी अब जाओंगी यह है यह मेरी जान मेरा इमान मेरी जिंदगी मेरा सब कच्च्च अब यह यह अब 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 यह अब जिन्दगी की हसीन राहों में काफिले दिल के लुट भी जाते हैं प्यार का जाम लेने वाले सुन जाम हाथों से छुट भी जाते हैं मिली खाक में मुहवत जला दिल का आशियाना मिली खाक में मुहवत जला दिल का आशियाना जो थी आज तक हकीकत वही बन गई फसाना मिली खाक में मुहवत जला दिल का आशियाना ये बहार कैसी आए जो खिजाब साथ लाए ये बहार कैसी आए जो खिजाब साथ लाए मैं कहां रहूं चमन में मेरा लुट गया आशियाना मिली खाक में मुहवत जला दिल का आशियाना मुझे रास्ता दिखाकर मेरे कारवा को लूटा मुझे रास्ता दिखाकर मेरे कारवा को लूटा इधर आगले लगा लूँ तुझे गर्दिश जमाना मिली खाक में मुहवत जला दिल का आशियाना जो थी आज तक हकीकत वो ही बन गई फसाना मिली खाक में मुहवत अज़ता प्रेश जलाल तुझे वैक कमालतु अरे जरने की कोई बात नहीं है नाष्टे गली बुला रहे हैं नाष्टा जूतों का आगे सुमई सुमा मॉलने भरके पागल हुआ है अंडे, पराथे, हल्वा टेरिये, टेरिये, पहले ये बताईए दिन है ये रात अरे गजे दिखाई नहीं देता, सूरज निकला हुआ है किता से? पूरब से जूत, अवल तो ये सूरज नहीं अरे वो तुस्ते बहुत खुश है और अब तो तेरी नौकरी भी ठीक कर रहे तबियत तो नहीं ठीक करेंगे ना नहीं, नहीं, नहीं अच्छी बात है आपका जिम्मा कहीं ऐसा नो बिला नोटीस ताज पोशिश शुरू हो जाए चल तो जलतू जलाल तू खायी ठबातूओई आइ बपाथा बिसमैंलाः बिसमैंलाः पत्तमी ऐखता हुआइडमा जलतू जलतू जलालकूऌदःखायी ठाहिए अथा, इधरू freaking jeblar अधर चाहिए अंब अबना बातूदूदभ अधार जाप पहुसर आओ आओ मुसर्रत मिया आए अबे ये क्या बत्त में दीन जी अबे मैं पूलता हूँ टोफी कहा गई टोफी इपनो शुभा निहार वो दूद पी रहा था उसमें शायद गिर गई बाला ही समझ कर खा गया अबे मत तुझे अच्छी तरह से जानता हूँ बैठ जा बैठ जा मा कहता हूँ अबे जान आप पीश मा जाईगे माइ अपने अग्डे पठेखू ले बेटा आप बिच मिल्ला कर मैंने का मसररत मिया जी सुपरिंटेंडन साब तुमसे बहुत हूश हूँ है जब मैंने तुमारी वो सिपाही पकड़ने वाली कार्फुजारी उने सुनाई पूछने लगे कहां तक पढ़ा है मैंने कहां पास है कानून पढ़ रहा है बड़ी महनत कर रहा है बेचारा अजी जब ही तो सुपरिंदारी मन्जूर है लेकिन एक शर्थ पर या वो यह के मुझे दख सिपाही दे दिये जाए ताके वो कंबख्त बद्नसीब जिन्होंने मुकदस और मुबारक वलियों की दरगाओं को तमाशागा और आयाशी की जेगे बना रखा है पकड़ पकड़ कर इतने दुर अजीब बात है आप कहते हैं दुकान से आ रहा हूं निम जी रुपए लेकर आये थे शाम तक बैठ कर गये हैं वो कहते थे आप दुकान पर एक हफता से चीक से बैठते ही नहीं कभी घड़ी भर के लिए चले कभी दो घड़ी बेगम दर असल परेशानी में कुछ का कुछ कह जाता हूं मगर परेशानी क्या है आपको परेशानी बात यह है कि अनमोल हीरे के साथे में धोका या नातजरुबेकारी से कुछ ऐसी गलती हो गई है कि इस मामले को अभी न सुझाया क्या तो एक ने एक की तबाही लाजमी और यकीनी है आपका क्या तालुक यह समझ लो बैच जा पहले आज तुम्हारे मूँ से फाल खोलता हूं जैसे तुम कहोगी वैसे होगा देखो दोस्त हैं बड़े कहरें जैसे हम प्यारे मिया या शैदा उनमें से एक दोस्त को एक हीरे की तलाश थी और वो हीरा अंजाने में उसे मिल भी रहा था मगर वो हजरत ये न समझे कि ये वही हीरा है अब पत्थर समझ कर दूसरे दोस्त के हवाले करती है उस दोस्त को जब पता चला कि ये तो वही हीरा है जिसके लिए मेरा दोस्त जान देता है और उसकी तलाश में अपी सर करता है तो बता उस दोस्त का क्या फर्द है जिसके तुम्ही फैसला मुझे करना है तुम मेरी बीवी हो तुम्ही भी तुहक है तुम्ही फैसला करतो है मेरी रह में तु दूसरे दोस्त को वहीरा पहले दोस्त को वापस कर देना चाहिए यही मैं भी चैलता था मगर ये देखकर कि दूसरे दोस्त ने उसके शकल बदल दी है अंगुठी में जर्वा लिया है अपने जिसम जान के जीनत मना रखा है ये फैसला करते हुए जरा जी जगता हूँ दोस्ती के मानी है कुर्बानी और कुर्बानी जितनी बड़ी होगी दोस्ती का दर्जा उतना ही मुझ्जा होगा इसके अलावा अगर आपने कोई और फैसला किया तो आप पर हर फाइदा है ऐसा ही होगा इंचाल्ला आदावर्थ है हुजूर मुनिम जी आप गदेन हाँ हाँ हुजूर आप कहेते हैं तो ठीक ही होगा आपने बेगम से ये क्यों कह दिया कि मैं दुकान से गाइब रहता हूँ इसलिए कि यहाँ नुखसान होता है सिर्फ इतना कहा था कि काम के वक्त न रोका करें घर पर आपको मगर ये आपको कैसे मालूम हुआ कि हर वस्त में बेगम साहबारी के पास बैठा रहता हूँ जी तब तो मैं वाकई गदाम आए इंदा इस यह ते हैं बहुत खोड़ और ये सेंपल मुनिम जी आप कोई तरकीब जानते हैं काहे की सब्कार पीवी से अलाइद की यो कहिए के छटकारा पाने की अजी हुजूर एक छोड़ हजारू बस लए शराब खोरी, अयाशी, नाच रंग, ललाई जगडा आधी रात के बाद घर पहुचना कभी कभी पहुचना ही नहीं कहीं सो रहना वगएरा वगएरा बदनामी लाजमी होगी बस दो ही दिन में तंगा कर वीवी खुद ही मैके चली जाएगी उसके माब आप तलाख के लिए जोड़ दें और आपके यहां तो यह भी चलता है मगर यह सब आप किसके लिए पूच रहे हैं सरकाज अच्छा मुनिम जी यह सब अगर सिर्फ दिखावे के लिए कि लिए किया जाए मेरा मतलब है दुनिया समझे वो ऐसा करता है और दरसल वो कुछ भी न करें तो तो इसमें पूचने की क्या बात है सरकाज आप ने यह मसल नहीं सुने बज अच्छा बज नाम बुरा तो यूं कीजिए आज शाम को आप मेरे धर्ट चले जाए और बेगम से कह दीजिए कि मैं जाए तेर से किस लाओगा राम, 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 सरकार अभी से आंधी आरिये शैज चाने असलमिया का रह गए दस बज गए क्या हमेशा रात को इतनी देर से आते हैं नहीं तो अम्मी, आजी कोई खास बात हो गई है कारोबार के सिलसले में बैट गया होंगे कहीं फिर भी, तुम्हारा क्या खाले कहां होंगे वो मुन्हे भाई, खुदा के कासम तुमारे लिए घर भेश दूंगा आदा वर्द हुजूर चा सोच रहे हैं बंदा बरवर अजमल मिया ए अजमल मिया जा है देखो न तुमारे बंगनोई पोठे जांकते फिर रहे हैं इस वक्ती हदरत यहां कैसे देखो दर्लाल भी साथ में चिपका हुआ है देख रहाँ अकमल अकमल आयो ला अरे आयो हुजूर बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं घर की बरबादी के आसार नजर आते हैं बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं बदले बदले डूबे रहते थे मेरे प्यार में जो शामा सहर डूबे रहते थे मेरे प्यार में जो शामा सहर मेरे चहरे से ला भटती थी कभी जिन की नजर मेरी सूरत से वो बेजार नजर आते हैं मेरी सूरत से वो बेजार नजर आते हैं भर की बर बाबी के आसार नजर आते हैं बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं बदले बदले वो जो बदले तो जमाने की हरा भी बदले दिल की खुशिया भी गई घर की फजा भी बदले सूने दरो दिवार नजर आते हैं सूने सूने दरो दिवार नजर आते हैं घर की बर बाबी के आसार नजर आते हैं बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं बदले बदले मेरे मालिक ने मुहाबत का चलन छोड़ दिया मेरे मालिक ने मुहाबत का चलन छोड़ दिया करके बरबाद मेरे दिल का चमन छोड़ दिया फूल भी अब तो मुझे खार नजर आते हैं भर की बरबादी के आसार नजर आते हैं बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं बदले बदले याल एजर सरकार नजर आते हैं कर दो एजर कर दो याला नजर आते हैं झाल कर दो कर दो कर दो कर दो मेरी रह में दूसरे दोस्तों वहीरा पहले दोस्त को वापस कर देना चाहिए दोस्ती के माननी ही कुरबानी और गुरबानी जितनी बड़ी होगी दोस्ती का दर्जा उतना ही मुच्चा होगा इसके अलावा अगर आपने कोई और पैसला किया, तो आप पर हर पाएगा जोड़ दर्बफ्त मुलाइदा फर्माईए, ये अपलत और ये कमखाब तो हमारे दुकान की खास चीज है आदावर्ज है, आदावर्ज है, आप लोग इसका जएए, कपड़े ये ही रहने दीडे, जो पसंद आएगे उनके दा मिल जाएगे आदावर्ज है आ, हाँदावर्ज है तो यू निगाहे रोशन अली हो गई मगर तुम क्या हो गए हो पौज में बढ़ती हो गए हो थानेदार बन गए हो अमा ये सब तुम्हारी आश्की का तुपैल है क्या क्या गुल खिला है इसने वाप तीदी इनाग तो तुम पकड़ोगी नहीं जब पकड़ोगे घुमा कर मेरी आश्की से क्या मतलब अमा नसीमा की तलाश में जो नकलिक सिपाई गिरफ़तार करवाया था ना वाली साब ने कहीं जोश में आकर सुप्रेंटेंजन साब से कह दिया बहुत खुश हुए इंटर्व्यू के लिए बुलाया और ठानेदार बना देने का वादा फरमाया अब बोलो है के नहीं तुम्हारी आश्की का तुफैल बस खाकी लिबास पहन कर अभी से थानेदारी की प्रेक्टिस शुरू कर दिये वागई यार यह तो बड़ी बात है असलम को वालूम है अमा वह मिलता ही नहीं उसे ही देखने के लिए तुमाई यहा आया था मेरे खा असराल में शादी विया के फेर में होगा है ना वह वहां भी नहीं जाता मैं उसकी दुकान पर गया तो मुनीम जी ने का वो यहां भी कई दिन से नहीं आये कुछ गड़बड है सरकार मैंने पूछा क्या तो गोलो क्या कमबग बहुत कुरेदा मकर तालता ही रहा मेरे खाल में असलम और बेगुम की बनी नहीं इसलिए हजरत कहीं और उलच रहे है क्या बात क्या बात करते हो यार याद नहीं बीदी के कितनी तारीफ या करता था वो शुरू शुरू की बात ही मिया अनबन होते कुछ देर नहीं लगती चलो कोई बात नहीं पता लगाये लेते हैं ये भी लाएगे कि अमा लाओना है यार का समगोदागी किस नाला नोका बर्दिया ओ वो मावकनार नमरता तेरा सूरत तो देख अपनी इतना सा मू निकलाया है मगर तु छुपा ही जाती है अरी तेरे भाईयों ने उसे कोठे पे चड़ते देखा है क्या छूट कहेंगे वो अमी अगर यह सच भी है तो उसी वक्त तक जब तक वो आकर इसे इंकार न करते तु तो शोहर परस्ती में अंधी हो गए है अंधी तुछे उतका कोई अयब नजरी नहीं आता मगर याद रख इस बात की रोप ठाम नची गई तो एक दिन हम सब को सर पर खात रख के रोना पड़ेगा आप लोगों को गलत फ़हमी हुई है में वो हरकिस ऐसे नहीं है कभी राजे मुखबत छुप नहीं सकता छुपाने से ये वो तूपान है जो और उभरेगा दबाने से मेरे सरकार मेरे सरकार जिस उलजन को लेकर आए हो दिल में बूल जन जान ली हमने तुमारे सर जुकाने से दिल के कहानी रंग लाई है अल्ला दुहाई है दुहाई है अल्ला दुहाई है दुहाई है सासे है हलके हलके आखे है छलके छलके आज तो जापे बन आई है आज तो जापे बन आई है अल्ला दुहाई है दुहाई है किसी को भी मुहबत के नफंदे में खुदा डाले किसी को भी मुहबत के नफंदे में खुदा डाले ये जब चाहे बना डाले ये जब चाहे मिटा डाले कोई इसका भरुसा है न कुछ इसका ठीकाना है कोई इसका परुसा है न कुछ इसका ठीकाना है किसी को जिंदगी दे दे किसी का घर जला डाले क्योंके बल्ला ये बड़ी हर जाई है बल्ला ये बड़ी हर जाई है अल्ला दुहाई है दुहाई है सासे हैं हलकी हलकी, आखें हैं जलकी जलकी आश तो जापे बन आई है, अल्ला दुहाई है दुहाई है हमेशा जिन्दगी से खेलते हैं इश्क के मारे हमेशा जिन्दगी से खेलते हैं इश्क के मारे ये अपनी अपनी किस्मत है कोई जीते कोई हारे अरे तौबा ये दस्तूरे मुखबत भी कियामत है रहो खावोश तो दिल को जलाए घंके अंगारे और आहें भरो तो रुसवाई है आहें भरो तो रुसवाई है अल्ला दुहाई है दुहाई है सासे हैं हलकी हलकी आखें है जलकी जलकी और तो जापे बन आई है अल्ला दुहाई है, दुहाई है दिल की ताहा निरंग लाई है वाद आखो आखो फ्रिस्ट आखो यह वसूर यह देखिये जो मुनासिप समझे लेली जी मेरे लिए यहां कि तौर तरीके कुछ ने ने से हैं भी कोई बात नहीं सीख जाएगा इस्ता इस्ता कोई आ गया आने दीजे मेरा यहाने का मकसद ही यही है कि यहाने वालों से मेरे जुल बढ़े शोरा तो कि अज़ दर्वादा खोलने में इतनी वेर क्यों क्या आप और यहां तब काहे को मिलते भला तुम क्या मुझे ढून रहते अमा हद गयो कुछ ढून लेगी कई दिन से दिवा ना कर रखा तुमने तो ठीक ही निकला अपना खयार के तुम कहीं उलज रहे हो खयार कुछ परवा ने तमीदन काहन खोल कर सुन लो जिसके लिए मैं खास तौर से यहां आया हूँ आयला सुनते रही हूँ कोई बहरी थुड़ी हो गई हूँ आज के चौथे रोज नवाब सहाब की भरात में तुम्हें तख्ते रवा पर नाशते हूए चलना होगा बारात बड़ी धून दाम से जाएगी क्या चारी दिन रह गए बारत को और क्या मगर तुम्हें आप किसी चीज का पता क्यों होने लगा आप इनको जानते हैं लीजिये और सुनिये वो मसल सुनी है ना एक जान और दो कालिप गलत बिलकुल गलत एक जान और तीन कालिप ये अम और नवाब सहाब अरे वो ही जिनकी बारत में तुम्हे चलना होगा अच्छा अछ्छा अच्छी बाते तुम्हें चलता हूँ लहाज रहे मेरे दोस्त हैं और तुम तो अभी बैठोगे शायद बैठो बैठो मेरे ख्याल में सिर्फ पीना बाकी रह गया है वो कसर भी पूरी करी डालो भेज दू दो जर बोत ले ना छेड़ न कहते बादे बहारी राह लगा तुझे अटखेलिया सुझी है हम बेजार बैठे आप और आप थी खेरियत तो है अब तक तो थी मगर अब नहीं क्या मतलब मतलब बिल्कुल साफ है और सिर्फ दो लख़ों में या तो अपना चाल चलन समभा लो या मेरी बेहन को तलाग दे लो यह बात है तो सुनिये कान खूल कर चाल चलन में समभा लो या न समभा लो ये मेरी जाती चीज़ है इसमें आपको बोलने का कोई हक ने है अब रही दूसरी चीज़ वो आपकी बेहन का मामला है उसमें आपको हट जरूर पहुँचता है मगर पहले मेरे चंद सवालों के जवाब दीजी अगर मैं तलाट दे भी दूँ तो क्या होगा उसके बाद नवाब का सर्मंड है गया हम उसको जिसने हमारे बाप को धोका देकर हच के लिए भेद दिया और शादी अपने बजाए तुम जैसे नामाखूल से कर दी यही तो जल्म हुआ मैं भी तो यही कह रहा हूँ क्या नवाब साहब तयार है इसके लिए तयार होना पड़ेगा कोई मदाख है तो ठीक है मैं अभी तलाग देने को तयार है इसी वहाँ उदा की कसम बड़ी खुशी से मगर इसी शर्थ पस्त कि निकाह हो बाग में तो सिर्थ नवाब के साथ है और अगर नवाब साहब न माने तो तो कभी नहीं दूगा किरमा तक नहीं तीधे के टेड़े हैं अच्छा तुम मारने आयो मुझे बेशाब ठैरो डेरो नहीं मैं तुम को नहीं मारूँ तुम मेरे अजीज हो ये लो चाकू से मारोगे तो ठीक से नहीं मार सकूँ ने सातिर हूँ वार उच्छा लेगे तो इससे कोई गर्बर नहोगे बस दवाते चले जाओ मैं तुम्हारे आयसानों से दख जाओ मारो मारो मैं कैसा हूँ मेरे सर ताज मेरे मालिक आप मारो क्या ये एक को शहीद करके जन्नत में और दूसरी को बेवा करके जीते जीत जहन्न में जोगत होगे तुमको खुदा की खतम मारो बस फिर गया मूँ बहन अपना पून है इसलिए जमिना आपने मुझे लड़क पन से सिखाया है कि शोहर के पाउं के नीचे जन्नत होती है आज मैं वही जन्नत लेना चाहती हूँ तो तुमारे आती हो क्या दुख है मुझे दौलत चलो मैं दिखाती हूँ तिजोरी भरी पड़ी है इतनी कि हमारे साथ पुष्टों ने न देखी होगी आठी बजी ये घर आ जाए पाउं पहला कर सो रहूं क्या मिला किदमत का मुझे नहीं जितनी देर ना है रात भर ना है इंतजार करूंगी जिस वक्त आए खादिमा की तरह खाना खिलौंगी पाउं दबा कर सुलौंगी चिननत बीवी को पाउं दबा कर ही मिलती है वेटा सुनो तु नहीं तुम सुनती जाओ और तुम भे मैं इनकी बीवी नहीं कनीज हो लॉंडी हो इनकी एक मुश्कराइट पर अपनी जान खुर्बान कर सकती हूँ चलो गोली और दोनों के एक साथ शहीद कर दो अब कहा जाते हो जाते हो तो सुनती जाओ तुमने जो कुछ चाहा बहुत बुरा चाहा फिर कभी मू न दिखा न मुझे समझने जमीला तुमारे लिए मर गए और तुम जमीला के लिए आप से शिकायत की जुरत इसलिए हुई कि ये शादी आप ने कराई की और यकीन कीजिए नवाप साथ जो कुछ भी आप से कहा है एक एक लफ सच है शहादा से मुझे सब कुछ मालूं हो चुका अब आप घर जाए और अपनी वालिदा साहवा को मेरा सलाम करें और ये कहिए कि मैं मरा नहीं जिन्दा हूँ अभी उनकी वेटी फूलों की सेच भी जूला चुलेगे इत्मीना नचे खुदा आपकी जबान मुबार्ण करे आदा वर्स आदा अब बताओ किसकी रोकथाम केसे कीज़े यही तो मैं भी सोच रहा हूँ तमीजन ने कई बार कहा है को वो जब भी आते हैं बार बार यही कहते हैं कोई ऐसी तरकी बताओ जिससे की बीवी को भूला रहो अब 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 अगर तमीजन चली गई तो तुम्हरा भी हो जाएगा अब क्या क्या रहा हूँ उसको तो मालूम है कि तमीजन मेरी है आखिर होना एहमे खुल लजी वो कैसे बाई बताता हूँ आओ बैठो कई बार तुम से कह चुका हूँ कि आउर्टों के मामली बहुत टेड़े होते हैं कोई चान के उन पर कब्दा करना चाहता है और कोई अंजने में चानों हो गई छुटी आमा वो कहती भी थी कि तुम हमेशा दरोगा होने की धंकी दिया करते हो किसी दिन ऐसी जगा चल दूंदी रह जाओ भी ढूंते हैं बिल्कुल अब बताओ क्या रादा है तुमारत यही के तमीजन अगर उसको पसंद है तो उसकी बैए मेरी राए में दोस्त अगर दोस्त के लिए इतनी भी कुर्बानी न कर सके तो वो दोस्त कहलाने का मुस्ताथ ही नहीं बहुत हो वाफ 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 आप इसे कुर्बानी कहते हैं अमा ये खुर्बानी नहीं कतल है दोस्त का जो आप कर रहे हैं बलके कतले आम कहिए अमा असलम और तमीजन जब दोनों इरादी तो फिर कतल किसका हुआ अमा मेरा असलम का और शायद तुम्हारा भी अमा मेला कैसे सुनो तमीजन असलम के घर गई नहीं कि ये साले साब जो भी गए हैं दोनों को जान से मार देंगे इस दीवानिगी में कि अपनी भेन यानि असलम की बीवी को मेरे सर पटक दे जो इनकी मुद्द से खौईश है और मैं अपने मरे हुए दोस की बीवी से शादी तो ना करूँगा अलबता इन दोनों भाईयों के सीने से मेरी गोली पार हो जाएगी फिर क्या मुझको फार्सी हो जाएगी इस तरह से मैं जाओंगा असलम जाएगा वो दोनों साले जाएगे तमीजन जाएगी तुमारी और तुम भी खैर मरोगे तुमारी बहुत आया हो मेरा कुछ दिन दिमाग दरूर खराब रहेगा तुमारा अब बोलो है कथलियाम के नहीं अमा ठेरो यार, पत्रुन गिरी जाएगी चार, तुमने तुम्हेरा इतनी सुखा दिया असलम मिया मेरा मतलब है प्यारे मिया, बताओ ना करना क्या होगा करना क्या होगा हिम्मद, जाओ और तमीजन का दर्वाजा हमेशा के लिए बंद कर दूँ मैं पहले अपना हुलिया बदलता हूँ, उसके बाद ठाने से कुछ काख़ाद लेता हूँ, अब इस तीन बाट किया देता हूँ, भी तमीजन का खुदा आफिज देगो, मैं बड़ा ना दिम्मद, मैंने तुम्हें बहुत तक्लियर थे ये दोस्तों के मामले ने, मुझे उल्चावे में डाल दिया, इतना परेशान हुआ, इतना परेशान हुआ कि कहीं से कहीं पहुंच किया, फिर भी मन्सिल नहीं दिखाए दे, ये आपकी नहीं, मेरी खलती है, क्या कहते हूँ बेगम, ठेकी कहते हूँ, मुझे उस रोज मर परेशान हो भी गया था, तो ये ने बताना चाहिए था, कि इससे पहले भी मैंने उनको देखा था, और एक दिन फूल में मैंने उनकी पीद पे बेज भी मारी थे, इसी चीज़ में आपको शक में डाल दिया, आप समझे हूँ मुझे घरसन देखने आए थे, और मेरा रु मैं सच कहते हूँ, मेरा अल्ला जानता है, अगर ये परेशानी किसी और वज़े से है, आपकी तवीद कहीं और लगे हैं, तो उन्हें भी लियाए, मैं उनकी बेहन बनकर रहूंगे, और दोनों दिल और जान से आपके खिदमत करेंगे, पिगम, पिगम ये बदकुमानी प कि दिल से तो करता हूँ, हुजूर नवाब सहब पशीख लाए, प्यारे मिया, बुला लो, हाय लग, बैठो तुम भी, आज मैं सामना करवाना चाहता हूँ, पिर हुए, छोड़े मेरा हाथ, मैं कहता सुनो तो, नहीं छोड़ दीजिए, ये कभी नहीं होगा, खुदा की ख़सम कियामत तक नहीं, आजाओ, आजाओ प्यारे मिया, छोड़ दीजिए, आपको हमारी जान की ख़सम, आजाईए, अरे भई को दर्वाजा ख़ूना आज तो बड़े तेरे तेवर है तो उन्ते काम करवाना है बोलो तेरे होगा या तीदे अच्छा ये रो बोलो देर नहीं पहले काम तो बताईए मेरे सरकार कौन जी फैमत आ गई है अच्छा मिया ने आज तक तक तुम्हारे यहां जो भी रुटाया है मेरा मतलब है रुपिया पैसा वगएरा वगएरा अभी हाजिर करो बस इतनी से बात कहें को तकलिस की किसी से कहवादे जाओ था फेश देती पैश करो फारण अभी लाई सबकार ठीक है ठीक है बस यही है जो पहली बार दे गए थी उसके बात उसके बात आप आगए आपने कहा था लिहाद रहे मेरे दोस्त है मेरी जगा समझना याद है याद है काफी था इतना कहना कई बार फिर आये रुपिया पैसा देना चाहा मैंने नजर नहीं मिठाई शराफत ये कि मेरी उंगली तक नहीं चुई अगर कुछ कहा भी तो ठंडी सांस परकर सिर्फ इतना किसी तरह मेरी बीवी को भुलाने में मदद कर सकती हो मेरी समझ में आज तक ये बात नहीं आज और ना वो कुछ समझा सके तुम्हें समझने की जरूरत भी नहीं है आज से इस घर का दर्वादा असलम मिया के लिए नहीं खुलेगा संदी बुला अपनी खाला को मैं कहती हूं नहीं खुलेगा फिर किसी को बुलाने की क्या जरूरत शेदा जैसे दोस्त की दोस्ती का नाजाइस फाइदा उठाना चाहते हूं तुम किसी के लिए इतने अंदे हो गए हो असलम कि तुम्हें खुद अपना रस्ता सुजाई नहीं देता मुझे रास्ते का रोड़ा समचत कत राते हूं मुझसे दूर भागना चाहते हूं लेकिन याद रखो कि तुम्हारे जीते जी मैं यह ही तुम्हारे जिंदगी में हाइल रखूगा चाहते क्या हूं बोलो मेरे मुझ काला करना चाहते हूं आखिर क्या मतलब है तुम्हारा? वादा बूल, मुझे भूल गए दोस्त और दोस्ती का फर्ज बुल गए दोस्ती का फर्ज ही आदा करने की कोशिश कर रहा हूं मेरे दोस्त कैसे समझाँ? तुम समझाओगे भी क्या ये तरीखा ही नहीं दोस्ती निवाने का, जिस तरह से तुम निवाने की कोशिश कर रहे हैं। असलब, क्यों तबाई चाहते हूँ अपनी और मेरी, क्या मर्जी है तुम्हारी, शहर छोड़के चला जाओ। नहीं प्यारी मिया, नहीं, नहीं, तो बैठ वे जाए। और मुझे ये बताओ, कि तुम्हें वो क्या जाए। ये दीवानों किसी हालत क्यों बना रखी है। ये सब किसमत का खेल है। मुझे माप करतू प्यारी मिया, जो तुम चाहोगे वही हूँ। अब तुम्हें शिकायद तो मौका कभी नहीं हुआ। जीते रहो, तुमने मेरे सर से बहुत बड़ा बोजोतार दिया। अच्छा मैं जाता हूँ, तुम फॉरन तयार होके आजाओ। बहुत से काम रुके हुए रहे। मैं अकेला क्या-क्या संभालूगा। अब देखो, भावी जान से कह देना कि उनकी शादी हमने अपने हातों नहाद शान चौकत से की थी। अब हमारी शादी में उनकी तरफ से कोई कसर बाकी ना रह जाए। समझे। कसर कसर तो बहुत बड़ी बाकी रह जाएगी मेरे दोस्त। आय है। यह अपने आख से क्या बातें कर रहे हैं। तुम। सोच रहा था कल नसीमा की बारात है। और आपके नवाब साब की थोड़ी है जैसे। नवाब की। उसके तौफ़त आफ़त आ गई है। जी हाँ, औरते मर्दों की आफ़त ही तो होती है। जैसे मैं आपके लिए। नवाब साब बहुत खपा हो रहते आपके। देखो, किसी तरह यह शादी रुख सकती है। बस, हो गए दोस्ती ख़तू। जरा सफ सुस्पहा वह भी आपके भले के लिए। तो दोस्ती छोड़ दुश्मनी पर उतरा। और यहां तक के बहम की शादी जिसे खुद आपने ते किया है, रुखने पे तुल गए। यह शादी रुखने है चाहिए बेवम। वरना दोस्ती के दामन पर धपा लग जाएगा। हाई लग, पागल हुए है आप। दोनों तरफ महमानों के कितनी भीड है। शहर भर में धूम मची है, बड़े बड़े हुकाम, कलेक्टर, जज वगरा आए हुए है। शादी बिया कोई खेल नहीं है। अम्मी जाँ, अज्रा, सल्मा, निश्रीम तभी आ चुकी है। जमिला भाबी नहीं आई, और ना असलम भाई ही आई। आते होंगे बेटी, शैद तरह नवाग साहब कियो चरी है। जमिला कहती है, शादी नहीं रोख सकती है। जमिला कहती है, शादी नहीं रोख सकती है। किसी तरह नहीं रोख सकती है। रोख सकती है। और तुम्हें रोखना होगा। वरना ये दूसरा फरेभ होगा उस दोस्त के साथ। कि जिसने तूम्हेरा इस ततब भक्षी तुभारे जान बचाई आज कुद उसके जान घृट नहीं होज़ाल माईं Soulman कि वी इन्म ऐस fly खॉन ऊपने बहुश कर्ने नसीमा को उसके गले में डाल दै हो सकता है वो चमीला के बगएर अपने सिंदगी किसी तरह सीने पे पत्थर रखकर काट लेगा मगर ये शादी ये जानते हुए कि वो नजीमा से पाउं भी दवाने को तयार ने की सिंदगी परकर रोग बन जाएगी उसके लिए ये शादी नहीं नवाब की भंसी है रोक तो ये शादी रोक तो ये शादी कैसे रोकूं कैसे रोकूं इसका सिर्फ एक ही तरीका है तुम्हारी मौत तुम्हारे करीबी विष्टदार होने की वज़े से ये शादी भी टल जाएगी और तुम्हारे ना होने के पाथ चैनिला कर दूसरा निकाब इन अवाब से तुम्हारी वसियत की मताबिक हो सकता है क्या इतने बड़े दोस्त के लिए तुम कुर्बानी दे सकते हो पेशा आज शादी है मैंने कहा जी आज आपके नवाब साब और नसीमा बेहन की शादी है चलीगा नहीं चलने ही की तैयारी कर दाथ जी अरे तुम भी तो तैयार नहीं हुई पेगम मैं लीजी अभी हुई जाती हूँ मैं तुम्हे एक बात फिर दुलहन के रूप में देखना चाहता हूँ हाय अल्ला शादी नसीमा की हो रही है और दुलहन आप मुझे बना रहे हैं बहस ना करो पेगम वक्त बहुत थूड़ा रह गया है जान्या से पहले तुम्हें जीपा के देखरू सफरासानी से कर जाएगा क्यारे मियां जी अम्मी अरे बेटे पसीने पसीने हो रहे हो जरा दम तो लेलो क्या करूं अमीगां तहम इतना ज्यादा है और मैं अकेला अरे तो वह तेरे दोस्तों को क्या हुआ मगर असनम को तो आ जाना चाहिए था उसका भी पता नहीं बस आता ही होगा अमीजान आएगा आना होता तो दो दिन पहले आ जाता वो तुने क्या क्या नहीं किया उसके लिए मगर वह इस मौके पर भी तेरा हाथ बटाने को तयार नहीं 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 मेरे दोस्ते में सुरूर कोई खास बात हो गई होगी मैं अभी जाता हूँ और असनम को पकड़ कि लाता हूँ तू कहां जाएगा किसी नौकर चाकर कुटे आज घर से बाहर जाना तेरे लिए अच्छा नहीं नहीं अभी आता हूँ बस अभी आए अच्छा जाना चीक नहीं लाट आओ बैटे बस शुगूर नहीं होगी अमी अभी जाने क्यों मेरा दिल हॉल खा रहा है जमीला भापी और असलम भाई जाना पी तक नहीं आए अल्ला खेर करें बेटी माभी किसी को भीषती हूँ जो भी हम आगए क्या करना है क्या लेना है क्या देना है अब इक किये देतें हब अब खूरिखांगा नभाब साब कह प्शूरा और अभागी कुछ नहीं अब तारे मियाँ अब नभाब साराग यह तो श्यदा की आवाज मालू होती है दो ही अरी गफूरान नी बेगम साहब जाके कल्मू सा कहतो कि श्यदा सापको अंदर भेज़ जाज मैं इसकी ताज कोशी करूंगी उलिया की ताज पुशी अरे वावा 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 चुप शरीक रिए कमाल है मेहमान यहां मौदूद है और दूने में अका पता नहीं है अमा नवाब साहब किदर हो भाई लेगद साहब आपको याद पर्मा रखिये मुझे जी अल्ला खेर जमाद आदा वर्दे चेटी जान क्यों रहे नाला है तो अब आ रहा है नहीं तो मैं तो सुबह से का में मज़ूफ हूँ अरे क्यों जूट बोलता है कल से नथ तेरा पता है नासलम का त्यारे मियां उसी को लेने गए अच्छा हाँ बेटा मैंने लाक रोका मगर उसने एक नसुने जा इसे जल्दी से पकड़ना इतनी सी बात आ गया समझिए यह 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 गया है भेगम जाट है यह टीका उस दिन जड़ा नीचे था यहां है लग्या हो गए है आपको अब हटाईए भी वहां लोग इंतजार कर रहे होंगे शाम होने को आगए शाम तो रोज ही आती है मगर आज की शाम लग्नो की सबसे हसीन शाम होगी तुम्हारे लिए और आपके लिए मेरे लिए तो यह शाम शामे दरीपा होगे आई नौज ऐसे क्यों कहते हैं आप बस एक शाम तुम्हारे को एक शाम हमारी है क्यों रही असलम सब करें मिया नाजाने उनको आज क्या सूजी है अपने हाथ से ब्यूए के दूलहन बना रहे है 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 अपनी हुदुला आज बहुत सबसे काम ले रही क्या बात है खुद ही समारा खुद ही सजाया फिर भी पहले की तरह ये न कहा हाई मार डाला लूट लिया करामत आगई हाँ मेगम करामत भी आएगी मैं लूट चाओगा मिच जाओगा तुम्हारे लिए पयारे प्यारे मानी ये ढरॉत्या सबसे धर आएगी मिणा हाई ये तु आज आप्ला बिए ये तु आज आज आप्ला क्या हा क्या हा शवoutine क्या हा हाई क्या हासा दाउग जी अरे कुछ बन भी मियाँ वो वो नौब साब नौब साब जी हाँ और उन्हाँ खरे थे कुछ देखा, कुछ सुना गबरा के मुझे गिरे और बेता हशा भाग निकले नौब साब यहाँ खरे थे? जी हाँ, बहुत देर से तो रास खुली गया जी हाँ, जी हाँ, आरे सुन्यतों! जी हाँ जी हाँ जी हाँ कर देल्ड़यो GP अजड़पी दियर देलài येज़ः नीयो नही जोग् अज़पी कुछ जानदेरी ये चानद पैम्मीत संहें कहता है ये शादी जोग दो अरे शगले कैसे जोग दो इस शादी नहीं बरबादी है बरबादी है अम्मू का अगल हो गया ये मेरे साथ परवर्दिकार कि अपला कि अपला कि अपला कि ये जिवरात लेकर गया था कि तुमसे और तुम्हारी बीवी से बसल कर दो मैं ठक का दर्वाजा खोला तिसमत खुल गई यक बारगी सामना हो गया अम्हे यार आखें चुन दिया गई आय अल्ला केकर वो उस तरफ भागी ओडर में दिल थामें तुम्हारे पास आ गया तुम्हारी बार कहा है कि वो जब भी आते हैं बार बार यही कहते हैं तुम वादा भूल गई मुझे भूल गई दोस्त और दोस्ती का फर्द भूल गई तुमर दोस्ते बार जyllते बारे बार आपने वाली यह दोस्त रूदै अध़्युआ अल्ला यह जात्युआर पकिकर ज़ब बहुत बढ़ा गुना कियान है वे अमिने गष् कूछू। ग neuओ mi हॉ घरे मिया? घरे मिया? जरे मिया? जरे मिया? जरे मिया? प्यारे मिया, कहा है बेगम सहिभा? की मीया बेचारी, देछा मिया अपने कम्रे में ओक गये है。 कहते ही ही शादी रोग दो, शादी नहीं, बरबादी है, बरबादी? जारे मिया? छबाँ को लो, छबाँ को लो! Σंदद में! छबाँ को लो, छबाँ को लो! प्यारे मिया जारे झाए लुख यह तुम नहीं क्या किया, यह तुम नहीं क्या किया प्यारे मिया कर दोद्क और एंदोस का लुव स्सक्राइब की जैंल जै क्या गिया प्यारे मीम. मार्त मार्त अढ़र आतुमने तॉस कंन सकार्चल ये क्या कहरो प्यारे मियो मेरे दोस्त मेरे खंदाओं की दास्तान तुदिया तक न पहुचे कसम खुदा की इस रास को राजी रखना असलो असलो मापीस जारे मियो पेटा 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 दरवादे पर करिए और तुम कहां चल दिये का जीए मैं नेले जाई है अजजE वर्ण म हागाने हीरा टालनीया का मारआपमने हीरा टालनीया सब्सक्राइब इस चाहिए रचात लेया क्या हुआ मेरे तरताच, क्या हुआ मुहब्बतों से आशना किसी के हो गए अगए रहे उसी के उम्र भर